हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा वीडियो BPT theorem और THALES THEOREM से। ये BPT theorem होती क्या है और THALES THEOREM होती क्या है, दोनों को हम एक ही कहते हैं। BPT को ही THALES THEOREM कहा जाता है और THALES THEOREM को ही BPT theorem कहा जाता है। BPT का मतलब क्या होता है बेटा वो देख लेते हैं। Basic proportionality theorem. प्रोपोर्शनल का मतलब होता है दो चीज़ों की रेशो इक्वल होना, उसको क्या कहा जाता है, प्रोपोर्शन। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ क्लियर होगी होगी। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। ये जो क्वेश्चन है, ये जो थ्योरम है आपकी मैक्सिमम मार्क्स में आपके एग्जाम्स में पूछी जाती है बेटा, और बहुत बार आपके एग्जाम्स में आती है। जिस बच्चे को ये थ्योरम क्लियर हो गई, ये मानिए कि आपकी नेक्स्ट एक्सरसाइजेज जो हैं वो इसी पे बेस हैं, वो भी आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो फुल कंसंट्रेशन के साथ आप इस वीडियो को देखिए, बहुत ईजी तरीके से मैं आपको इसको बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप आपको इसको करते चलना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं बेटा, इसकी स्टेटमेंट जो होती है ना BPT theorem की, वो क्या होती है वो देखते हैं। इन ए Triangle ABC, कोई भी एक Triangle है ABC मान लिया, उसके अगर एक साइड के पैरेलल अनदर लाइन ड्रॉ की जाए, मान लिया ये हमारी साइड है BC, इसके पैरेलल हम कोई लाइन, लाइन ड्रॉ करते हैं, ये लाइन ड्रॉ कर ली, तो वो क्या करती है, अदर टू साइड्स को टू पॉइंट पे कट करती है। ये मान लिया किस पॉइंट पे कट कर रही है, डी पे, और ये मान लिया ई पे, मतलब ए बी को डी पॉइंट पे कट कर दिया, ए सी को किस पॉइंट पे कट कर दिया, ई पे। तो प्रूव क्या करना होता है हमें बेटा, जो रेशो होगी ना साइड्स की जिनको कट किया है, तो A D by D B is equal to किसके होगा, ए ई बाय ई सी। इसी को प्रोपोर्शनल कहा जाता है, प्रोपोर्शनैलिटी कि मतलब दोनों की रेशो इक्वल। तो इस थ्योरम को प्रूव करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले हमें बेटा गिवन जो है हमें वो लिख लेते हैं एक बार। गिवन क्या है हमारे पास, गिवन क्या है, in triangle ABC, in triangle ABC in which D is line जो है वो पैरेलल टू किसके है, BC के। DE है जो वो पैरेलल टू किसके है बेटा, BC के। I hope ये चीज क्लियर होगी। गिवन के बाद क्या लिखना होता है बेटा, टू प्रूव। हमें प्रूव क्या करना है, प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम है तो दोनों साइड्स की रेशो इक्वल प्रूव करनी है, तो क्या होगा, A D by D B is equal to A E by E C. तो प्रूव क्या करना है हमने, A D by D B is equal to A E by E C. अब इसको प्रूव करने के लिए हमें कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। क्यों करनी पड़ेगी वो मैं आपको बताऊंगा। कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी यहाँ पे हमें।
अब कंस्ट्रक्शन क्यों करनी पड़ी वो देखते हैं बेटा। Triangle की बात चल रही है हमारी यहाँ पे, ए डी ई तो हमारी क्या है, Triangle है, बट अगर नीचे आते हैं हम बी डी ई सी में, यहाँ पे हमें कोई भी Triangle फॉर्म नहीं है, तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, Triangle फॉर्म करनी पड़ेगी। Triangle कैसे फॉर्म करेंगी, अगर बी को मैं ई से ज्वाइन कर दूँ और सी को डी से ज्वाइन कर दूँ तो हमारी Triangle फॉर्म में हो जाएंगी। अब Triangle फॉर्म करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ज्वाइन करना पड़ेगा किसको, बी को ई से ज्वाइन कर दिया इस तरीके से, और सी को ज्वाइन कर दिया मैंने किससे, डी से। यही चीज़ हम कंस्ट्रक्शन में लिख देंगे कि हमने अपने पास से क्या कंस्ट्रक्शन करनी पड़ी। तो कंस्ट्रक्शन में क्या लिखेंगे, join B E and C D. अब हमने Triangle तो फॉर्म कर ली बेटा। Triangle फॉर्म करने के बाद अब एरिया ऑफ Triangle निकालना होता है, तो वो कैसे निकलता है, एरिया ऑफ Triangle किसके इक्वल होता है बेटा, half into base into height. अब हमारे पास अगर ए बी लाइन की बात करेंगे और ए सी लाइन की बात करेंगे, क्योंकि दोनों की रेशो लेनी है हमने, तो बात हम इन दो लाइंस की करेंगे। अगर ए बी लाइन की बात करें तो इस पे कौन सा परपेंडिकुलर है, हमें ड्रॉ करना पड़ेगा एक। ए सी लाइन की बात करेंगे तो एक परपेंडिकुलर उसके लिए ड्रॉ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं ए बी लाइन के ऊपर। ये परपेंडिकुलर ड्रॉ हो गया हमारा ई पॉइंट से ए बी लाइन के ऊपर। ये जो एंगल होगा वो क्या होगा बेटा, 90 डिग्री। इस पॉइंट का नाम लिख लेते हैं हम, क्या है, एफ। नेक्स्ट जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे ए सी लाइन के ऊपर, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ जो हो गया वो किस पे हो गया, ए सी लाइन के ऊपर, और ये एंगल 90 डिग्री होगा। इस पॉइंट का नाम लिख लेते हैं हम जी। अब यहाँ पे जो Triangle फॉर्म हुई है ना, उनको हम दो अलग कलर से डिनोट कर लेते हैं, एक ग्रीन से ये Triangle फॉर्म हुई है हमें, दूसरी जो Triangle फॉर्म हुई है बेटा उसको रेड कलर से डिनोट कर लेते हैं, दूसरे वाले बेस पे, दूसरी वाली लाइन पे, ये वाली, ये Triangle हमें फॉर्म हुई है। अब इस वाले बेस पे जो परपेंडिकुलर है वो कौन सा है, इसको रेड से डिनोट कर लेते हैं, और इस वाली लाइन पे जो परपेंडिकुलर है उसको किससे डिनोट कर लेते हैं, ग्रीन से, क्योंकि ग्रीन Triangle है इस इधर। I hope ये डायग्राम आपको क्लियर हो गया होगा अच्छे से। अब चलते हैं बेटा यहाँ पे देखते हैं कंस्ट्रक्ट और क्या करना पड़ा हमें। ड्रॉ लिख लेते हैं, draw E F perpendicular on A B and DG perpendicular on AC. ये चीज हमें कंस्ट्रक्ट करनी पड़ी है। अब चलते हैं अपने प्रूफ की तरफ, प्रूफ देखते हैं इसका। अब यहाँ तक अगर आपको क्लियर है तो आप बहुत ईजी है, आज आसानी से आप कर सकते हैं इसको। सबसे पहले बात करेंगे बेटा ए बी लाइन की, क्योंकि इसकी रेशो है हमारे पास। तो ऑन लाइन ए बी लिख लेंगे, ऑन लाइन ए बी क्या करेंगे सबसे पहले इन Triangle ए डी ई, कौन सी Triangle की बात करेंगे, ए डी ई। अब इस वाली Triangle में बेटा बेस कौन सा है, ए डी, इस पे परपेंडिकुलर कौन सा है, ई एफ। तो क्या लिखेंगे, area of triangle A D E is equal to किसके होगा बेटा, one by two into base क्या है, ए डी, इंटू परपेंडिकुलर कौन सा है, E F. Equation number first. I hope ये चीज़ आपको क्लियर होगी। अब दूसरी बात करते हैं बेटा, ग्रीन वाली Triangle की बात करेंगे हम, बी डी ई, ये बेस तो आ गया हमारे पास ए डी, अब चाहिए हमें क्या, डी बी, तो डी बी बेस जिस Triangle में होगा वो देखेंगे। तो Triangle कौन सी होगी, डी ई बी, तो क्या लिखेंगे, area of triangle D B E, इसमें क्या हो जाएगा बेटा, हाफ इंटू बेस क्या होगा, डी बी, इंटू परपेंडिकुलर कौन सा होगा, अगर इसको आगे एक्सटेंड करते हैं तो इस लाइन पे परपेंडिकुलर कौन सा आ रहा है, ई एफ, तो परपेंडिकुलर क्या होगा, ई एफ। इक्वेशन नंबर टू। अब क्या करेंगे इसको बेटा, divide equation one by two, first equation को डिवाइड कर लेंगे किससे, सेकंड इक्वेशन से। तो करते हैं बेटा, यहाँ पे क्या आएगा, area of triangle A D E upon में area of triangle D B E is equal to half into A D into E F upon में ये क्या आ जाएगा, half into D B into E F. E F से ई एफ कैंसिल, हाफ से हाफ कैंसिल, तो किसके इक्वल आ गया बेटा, A D by D B. Equation number third मान लेंगे। अब हमारा इस लाइन का काम एंड हो गया है, खत्म हो गया है। अब चलते हैं बेटा अपनी लाइन कौन सी पे, एसी लाइन पे। एसी लाइन की बात करेंगे तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, ऑन लाइन एसी, एसी पे चलते हैं। एसी पे सबसे पहले Triangle कौन सी बन रही है, ए डी ई, तो क्या लिखेंगे, in triangle A D E area of triangle, area को ए आर से डिनोट कर लेते हैं, area of triangle A D E किसके इक्वल होगा बेटा, हाफ इंटू, अब इधर से बात कर रहे हैं तो बेस कौन सा होगा बेटा, ए ई, इंटू परपेंडिकुलर कौन सा है इस वाली के ऊपर, ये वाला डीजी, रेड वाले पे ध्यान रखना है आपको, तो इंटू में डीजी। इक्वेशन नंबर मान लिया है कि आ गया हमारे पास ये 4। नेक्स्ट बात करते हैं अब रेड वाली Triangle की, area of triangle C D E, कौन सी Triangle की बात करते हैं, सी डी ई, वो किसके इक्वल होगा बेटा, हाफ इंटू साइड देखेंगे अब बेस कौन सा है, ई सी इंटू इस लाइन को आगे एक्सटेंड करते हैं तो इस पर परपेंडिकुलर कौन सा आ रहा है बेटा, डी जी, तो डी जी। इक्वेशन नंबर 5। अब क्या करेंगे यहाँ पे, divide equation 4 by 5, fourth equation को फिफ्थ से क्या कर लेते हैं, डिवाइड। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, area of triangle A D E upon में area of triangle C D E is equal to किसके आ गया, half into A E into D G upon में ये वाली value half into E C into D G. अब डी जी से डी जी कैंसिल, हाफ से हाफ कैंसिल, तो क्या किसके इक्वल आ गया बेटा, A E by E C. Equation number हमारी आ गई यहाँ पे 6। ये दो इक्वेशन आ गए हमारे पास। अब बेटा इसको आगे करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक बताऊंगा थोड़ा सा, वो ध्यान से सुनो। नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा, यहाँ की बात करते हैं हम। ये वाला जो डायग्राम बना हुआ है हमारा, इस तरीके से ट्रेपीजियम बना हुआ है। ये वाली हमारी कौन सी है, ग्रीन वाली Triangle डी ई बी, और एक Triangle जो है हमारी ये रेड वाली है ये। इनको भी हम क्या करते हैं, एक बार अपने कलर से डिनोट कर लेते हैं। ये Triangle होगी हमारी एक तो, और जो दूसरी जो है हमारी कौन सी है, ये ग्रीन वाली Triangle है, ये Triangle. अब दोनों का बेस देखो बेटा, ये सेम है रेड और ग्रीन। तो यहाँ पे हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था, अगर मान लिया टू लाइंस पैरेलल हैं, क्या है, टू लाइंस पैरेलल, डीई और बीसी दो लाइंस पैरेलल हैं, तो अगर उन पैरेलल लाइंस के बीच में दो Triangle फॉर्म हो रही हैं और दोनों का बेस क्या है, सेम है, तो एरिया जो होगा रेड वाली Triangle का इक्वल टू किसके होगा बेटा, ग्रीन Triangle के होगा या नहीं होगा, क्योंकि दोनों Triangle क्या है, सेम बेस पे है और पैरेलल लाइंस पे है, तो दोनों Triangle का एरिया क्या होगा यहाँ पे, सेम होगा। ये चीज हमने अपनी थ्योरम में लिखनी है थोड़ी सी, बट समझ में आपको आनी चाहिए, नाइन्थ क्लास में आपने ये चीज़ पढ़ी हुई है, तो मैंने ये आपको बता दिया है कि किस तरीके से होगा। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे लिख लेते हैं, लिखेंगे क्या बेटा, नाउ Triangle B D E, कौन सी वाली Triangle है, बी डी ई ग्रीन वाली, and triangle D E F, D E O C, कौन सी है, D E C, are on same base, कौन सा बेस है बेटा, डी ई, ये चीज लिख दी मैंने, यही बताई थी। And between same parallel lines, कौन सी कौन सी, B C and D E, B C and D E parallel line के बीच में है, तो क्या होगा, सो एरिया ऑफ इन दोनों Triangle का इक्वल हो जाएगा, area of triangle B D E equal किसके होगा बेटा, area of triangle D E C के, दोनों का एरिया क्या हो जाएगा बेटा, इक्वल। अब दोनों का एरिया इक्वल है तो यहाँ पे देखेंगे बेटा जो इक्वेशन नंबर थर्ड है हमारी इक्वेशन नंबर सिक्स है, ऊपर क्या है ए डी ई, इस वाले में भी ए डी, नीचे क्या है area of triangle D B E, यहाँ पे क्या है सी डी, डिनोमिनेटर अलग है, तो यहाँ पे डी बी ई की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, डी ई सी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, in equation third area of triangle A D E upon में डी बी ई की जगह, डी बी ई की जगह मैं डी ई सी लिख सकता हूं, तो क्या लिख देंगे, area of C D E is equal to किसके आ जाएगा बेटा, ए डी बाय डी बी। ये इक्वेशन नंबर मान ली मैंने क्या है, सेवन। तो अब क्या लिखेंगे, from equation six and seven. अब देखो बेटा लेफ्ट हैंड साइड जो है दोनों की सिक्स की और सेवन की वो इक्वल है, तो राइट हैंड साइड भी क्या होंगे बेटा, equal. From equation six and seven क्या लिख देंगे हम, A E by E C is equal to किसके हो जाएगा, A D by D B. यही चीज़ हमने क्या करनी थी, प्रूव। यहाँ पे लेफ्ट राइट लिख सकते हैं इसको, A D by D B is equal to A E by E C भी लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा रिजल्ट प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड। यहाँ पे कोई भी अगर दिक्कत हो, किसी भी पॉइंट में आपको प्रॉब्लम हो तो मुझे बेझिझक कॉन्टैक्ट कीजिए, कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.